हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं React 18 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। जैसा कि आप लोगों को आइडिया होगा कि अभी तक हम लोगों ने जेएसएक्स के बारे में देखा है कि जेएसएक्स क्या होता है, क्यों जेएसएक्स जरूरी है React JS के लिए, ठीक है, क्यों जेएसएक्स को हम लोग कोर्स कंसेप्ट मान के चलते हैं React JS के लिए, क्यों हम लोग ऐसा बोलते हैं कि जेएसएक्स आपका जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा आप उतना ही एक अच्छा कोड लिख पाएंगे। और हमने ये भी आप लोगों को अच्छे तरीके से बताया है कि createElement function React JS में क्या करता है। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि जब आप क्रिएट एलिमेंट के द्वारा जब आप कोई एचटीएमएल का एलिमेंट क्रिएट करते हैं तो उस पर कैसे आप किसी एट्रीब्यूट को सेट करेंगे। यानी कि react dot create element के थ्रू जब हम लोग कोई भी एलिमेंट क्रिएट करेंगे तो उसके साथ साथ कैसे उस पर कोई भी एडिशनल इसेंशियल अगर कोई हमें एट्रीब्यूट सेट करना होगा तो कैसे करेंगे। इससे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि एट्रीब्यूट्स क्या होता है। जैसे अगर हम मान के चलते हैं कि एक डिव लिया हमने, डिव पर अगर मान लीजिए हमें आईडी सेट करनी है, आईडी क्या है, एट्रीब्यूट। इस डिव का क्या information, additional essential information set कर रहा है आईडी, जो उस डिव को यूनिकली, यूनिकली से, आइडेंटिफाई करने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो आईडी क्या हो गया यहाँ पर, आपका एट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। या जैसे अगर मान लीजिए हमें कोई सीएसएस अप्लाई करनी है, क्लास, स्टाइल, ये सब उसके एट्रीब्यूट्स हो गए, ठीक है। तो एट्रीब्यूट्स क्या होता है ये हम हम लोग अच्छे तरीके से इस वीडियो में देखने वाले हैं। आईडी कैसे अप्लाई करेंगे, क्लास कैसे अप्लाई करेंगे, स्टाइल कैसे अप्लाई करेंगे, अपना कोई कस्टम एट्रीब्यूट्स होगा उसको कैसे अप्लाई करेंगे, इन सारे टॉपिक्स पर बेसिकली हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। यानी कि हम लोग देखने वाले हैं adding attributes to elements with createElement function, ठीक है। अब एट्रीब्यूट ऐड करने की बात अगर हम लोग कर रहे हैं तो आप लोगों को आइडिया होना चाहिए कि एट्रीब्यूट्स क्या होता है। यानी कि attributes are essential properties of an element, यानी कि किसी एलिमेंट का, किसी एचटीएमएल एलिमेंट का इसेंशियल प्रॉपर्टी होता है आपका क्या, एट्रीब्यूट्स, जो कि that enables us to uniquely identify, जो हमें उस एलिमेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। जैसे आईडी, की, ये सब क्या करता है आपका, आपको उस एलिमेंट्स को यूनिकली आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। इसके अलावा अगर आप स्टाइल और स्पेसिफिक एलिमेंट इन सीएसएस और manipulate them program programmatically using JavaScript, अगर आप स्टाइल भी अप्लाई करते हैं किसी आप पर्टिकुलर एलिमेंट पर, वो भी आपका क्या है, इंफॉर्मेशन ही है। जैसे आप स्टाइल के द्वारा, के, स्टाइल के द्वारा आप कलर सेट कर लिए, फॉन्ट साइज बढ़ा लिए, बैकग्राउंड कलर सेट कर दिए, क्लास के थ्रू भी आप उसको क्या स्टाइल कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं उस, उस, उस चीज़ को, ठीक है। तो ये सब क्या है, एट्रीब्यूट्स है। जैसे मान लीजिए आपने एक इनपुट लिया, इनपुट में आपने आईडी दिया, आईडी क्या है, उस इनपुट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है, that is ID क्या एट्रीब्यूट हो गया। उसमें हम लोग लिखते हैं क्या टाइप, टाइप में टेक्स्ट, ठीक है, तब वो टाइप क्या हो गया आपका एट्रीब्यूट हो गया।
ठीक है, वो यानी कि उसके वैल्यू को मैनिपुलेट कर रहा है कि अब वो टेक्स्ट जो इनपुट है वो क्या हो गया आपका यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स हो गया। अगर टाइप में दे देंगे चेक बॉक्स तो चेक बॉक्स बन जाएगा। ये सब क्या है, इसेंशियल इंफॉर्मेशन है उस एलिमेंट का, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एट्रीब्यूट्स बोलते हैं। ठीक है, उस पर अगर आप कोई क्लास लगाएंगे वो भी आपका एट्रीब्यूट ही है। ठीक है, तो यानी कि ईच एलिमेंट और टैग कैन हैव एट्रीब्यूट्स, सारे एलिमेंट्स का का अपना अपना एट्रीब्यूट्स होता है, which defines the behaviour of that element, जो कि उस एलिमेंट का बिहेवियर डिफाइन करता है कि वो क्या, किस तरीके का बिहेव करने वाला है। अगर सपोज कर लीजिए हमने एक इनपुट लिया, टाइप में दिया टेस्ट, तो टेक्स्ट बॉक्स बन जाएगा। हमने इनपुट लिया, टाइप में दे दिया रेडियो बटन, तो रेडियो बटन बन जाएगा। हमने टाइप में दे दिया मान लीजिए चेक बॉक्स, तो, तो चेक बॉक्स बन जाएगा। हमने टाइप में दे दिया मान लीजिए बटन, तो बटन बन जाएगा। एक ही एलिमेंट टाइप के बेसिस पर उसका अलग अलग बिहेवियर हो जाएगा। तो टाइप क्या है आपका यहाँ पर, एट्रीब्यूट्स। ठीक है, तो जब हम लोग react dot create element के थ्रू जब हम लोग एलिमेंट क्रिएट करते हैं तो उसके साथ साथ अगर हमें ये सारे एट्रीब्यूट्स सेट करने होंगे तो कैसे करेंगे। ठीक है, बेसिकली आज हम लोग इस इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं हम लोग VS Code पर। तो, तो हम लोग आ चुके हैं अपने डेस्कटॉप पर। मैं आता हूँ VS Code पर, और ये जो कोड आप देख रहे हैं ये पिछले वीडियो का कोड है, मैं हटा देता हूँ। ठीक है, main dot J S x पर का कोड मैं छोड़ देता हूँ। यहाँ पर क्या है, एक app dot J S S component यहाँ पर इंपोर्ट है, डिफॉल्ट इंपोर्ट। तो मैं इसी नाम से यहाँ पर क्या करूँगा, एक कंपोनेंट बनाऊंगा और डिफॉल्ट एक्सपोर्ट कर दूंगा। एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, क्या फंक्शन नाम दे दिया, फंक्शन और फंक्शन का नाम दे दिया क्या, ऐप कंपोनेंट। ठीक है, तो जैसा कि आप लोगों को पता है क्या मैंने लेना है क्या, एक my E L E M E my element नाम दे दिया। ठीक है, इसमें मैं क्या करता हूँ, एक सपोज कर लीजिए एक एच वन ले लिया। ठीक है, या मान लीजिए मैं यहाँ पर एक एक पैराग्राफ ही ले लेता हूँ, एक पैराग्राफ दे दिया। ठीक है, इस पैराग्राफ के अंदर दे देता हूँ क्या, हेलो साहोसॉफ्ट। ठीक है, देखिए ये क्या है आपका जेएसएस का कोड है। ठीक है, हालांकि चलिए हम जेएसएस का कोड यहाँ पर नहीं करना चाह रहे हैं, हम इसको ये यही सेम चीज हम क्या करना चाह रहे हैं, रिएक्ट रिएक्ट ऊपर इंपोर्ट हो गया डॉट क्रिएट कंपोनेंट। ठीक है, आपको यहाँ पर तीन पैरामीटर भेजना होगा, क्या क्या, पहला टाइप, टाइप में क्या हमें क्रिएट करना है, मान लीजिए पैराग्राफ करना है, क्रिएट पैराग्राफ दे दिया। दूसरा क्या है, अगर हमें मान लीजिए कि कोई इन्फॉर्म कोई भी हमें एट्रीब्यूट नहीं पास करना है तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर दो ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पर ऐसे नल पास कर दीजिए और यहाँ पर कॉमा और यहाँ पर क्या इसका चिल्ड्रन क्या देना है, तो इसके चिल्ड्रन में हम कोई भी नंबर, टेस्ट या कोई अदर एलिमेंट दे सकते हैं, ठीक है। तो सपोज कर लीजिए हम इसके अंदर क्या दे सकते हैं, अभी देना है क्या अभी हमें, मान लीजिए एच ई हेलो साहोसॉफ्ट दे दिया हमने, ठीक है। और यहाँ पर क्या कर दूंगा, रिटर्न माई एलिमेंट, ठीक है। धीरे धीरे देखिए अभी हो सकता है कि बेसिक चीजें लगे, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे हम लोग एडवांस भी चीजें देखेंगे, ठीक है। हालांकि ये सारा चीज कोडिंग करना नहीं है, लेकिन ये इंटरनल कोड है, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे नहीं कि जो चीज बस कोड करना है बस आप वही चीज पढ़िए, इंटरनल चीजें भी थोड़ी बहुत आप लोगों को आनी चाहिए, ठीक है। देख लीजिए अब हम इसको क्या कर देंगे, npm run dev, ठीक है, कर देगा, रन करेगा। पोर्ट यहाँ से कॉपी कर लेते हैं इसका, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इतना टाइम लगेगा, ठीक है। ये कॉपी कर लिया हमने और ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ मैं और यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक। और F12 press कर देता हूँ ताकि कंसोल दिखे, ताकि यहाँ पर कोई एरर है कि नहीं है पता पता लगता रहे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर क्या है, हेलो साहोसॉफ्ट आ गया। अगर आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर ले जाएंगे माउस तो आपको यहाँ पर दिखेगा क्या, पैराग्राफ यहाँ पर ऐड हो गया, ठीक है। अभी हमने इसमें कोई भी देख लीजिए पैराग्राफ पर क्या कोई भी यहाँ पर एट्रीब्यूट सेट नहीं है। देखिए कोई भी एट्रीब्यूट अगर होगा तो जो अगर जो आपका एचटीएमएल का एलिमेंट है इसके ओपनिंग टैग के अंदर आपका वो एट्रीब्यूट दिखेगा। देख लीजिए यहाँ पर ये जो पैराग्राफ का ओपनिंग टैग ये है और ये इसका इन टैग है, ठीक है। तो ये ओपनिंग टैग के अंदर कोई भी आपको एट्रीब्यूट देखने के लिए नहीं मिल रहा है, ठीक है, क्योंकि अभी हमने यहाँ पर नल पास किया हुआ है। अगर आपको अगर आपको कोई एट्रीब्यूट नहीं पास करनी है तो आप यहाँ पर या तो नल पास करिए या तो आप यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस पास कर दीजिए, यानी कि ब्लैंक ऑब्जेक्ट, ठीक है। देख लीजिए अभी भी आउटपुट वही है जो पहले आ रहा था। देख लीजिए यहाँ पर ओपनिंग टैग के अंदर देखेंगे कोई एट्रीब्यूट सेट नहीं है, ठीक है। आउटपुट यहाँ पर पैराग्राफ ऐड हो गया है, ठीक है। अगर लेकिन हम चाहते हैं कि कोई एट्रीब्यूट पास करें, ठीक है, जैसे हम चाहते हैं कि इस पर इसको आईडी यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए आईडी सेट करें, ठीक है, तो क्या करेंगे यहाँ पर आईडी एट्रीब्यूट सेट कर देंगे, ठीक है। और आईडी के अंदर क्या हम दे दिए क्या पीआईडी, ठीक है। देख लीजिए पीआईडी दे दिया हमने और आप यहाँ पर देखिएगा तो क्या हो जाएगा, देख लीजिए पैराग्राफ और यहाँ पर आईडी सेट हो गया क्या पीआईडी, ठीक है। बात समझिएगा, पीआईडी देख लीजिए यहाँ पर ऐड हो गया। अगर हम अब यहाँ पर मान लीजिए कॉपी कमेंट, बहुत ही सिंपल चीजें हैं, ठीक है। अगर हम चाहते हैं क्या इसमें एक अपना कस्टम एट्रीब्यूट सेट करें, जैसे मान लीजिए हम देते हैं क्या माई माई एट्रीब्यूट, माई एटर नाम दे दिया इसे, ठीक है। इसमें हम दे देते हैं क्या, मान लीजिए इसमें हम दे देते हैं माई एटर, इसमें हम दे देते हैं क्या, सपोज कर लीजिए साहो नाम दे दिया, ठीक है। ये क्या है, ये कोई इस पैराग्राफ का कोई ये बिल्ट इन एट्रीब्यूट नहीं है, ये हमारा अब अपना एट्रीब्यूट है, ठीक है। सपोज कर लीजिए, ठीक है। आप यहाँ पर देखेंगे क्या कि ये भी एट्रीब्यूट यहाँ पर एडेड मिलेगा माई एटर, ठीक है, और यहाँ पर क्या साहो, ठीक है। देख लीजिए हमने यहाँ पर लिखा है क्या कैमल केस में, लेकिन ये कैमल केस में नहीं जनरेट करता है, ये सब कुछ लोअर केस में एचटीएमएल जो बनता है तो, ठीक है। यहाँ पर माई एटर देख लीजिए इस तरह से बन गया, ठीक है, ऐड हो गया, ठीक है। देखिए अब सपोज कर लीजिए कि जो हमारा कस्टम एट्रीब्यूट है वो माई एटर के बीच में ऐसे है, मान लीजिए कि हमने यहाँ पर ए स्मॉल में ही कर लिया और यहाँ पर दोनों के बीच में हाइफन है, तो कैसे करेंगे, देख लीजिए अभी सिंटेक्स काम नहीं करेगा। अगर दोनों के बीच में अगर हाइफन वगैरह है तो आप इसको क्या कर देंगे, सिंगल कोट्स के अंदर रख देंगे, ठीक है। देख लीजिए कंपाइल हो गया और यहाँ पर आपको आउटपुट दिख गया क्या, देखिए माई हाइफन एट्रीब्यूट, ठीक है। अगर हाइफन है तो आप बीच में क्या देंगे, स्पेस जरूर देंगे, सॉरी अगर हाइफन है तो दोनों को क्या करेंगे, पूरे वर्ड को क्या करेंगे आप सिंगल कोट्स के अंदर रखेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर, कॉपी कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, पेस्ट। अब सपोज कर लीजिए, चलिए हटा देते हैं ये, ठीक है। सपोज कर लीजिए कि हमें इसमें क्या करना है, स्टाइल स्टाइल सेट करनी है, तो स्टाइल एट्रीब्यूट, ठीक है, स्टाइल कॉलन, और यहाँ पर क्या आपको एक ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में भेजना है, स्टाइल को ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में भेजना है। बना दिया हमने करली ब्रेसेस से ऑब्जेक्ट, और इसके अंदर क्या करनी है आपको, कलर सेट करनी है। कलर लिख दिया हमने और यहाँ पर क्या दे दिया हमने, क्या रेड, सपोज कर लीजिए रेड दे दिया। आप देख लीजिए, देखिए ये रेड हो गया और यहाँ पर देख लीजिए स्टाइल एट्रीब्यूट लग गया, ठीक है। सब कुछ बिल्कुल ईजी है। अगर आप सपोज कर लीजिए कि इसमें मल्टीपल एट्रीब्यूट सेट करना चाहते हैं, कर दीजिए। तो यहाँ पर क्या है, ये चूंकि ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट में की एंड वैल्यू होता है। अगर आपको और यहाँ पर सेट करनी है, मान लीजिए फॉन्ट साइज करनी है, F O N T font, font size, देख लीजिए आ गया क्या फॉन्ट साइज, ठीक है। फॉन्ट साइज में क्या देनी है हमने, मान लीजिए फॉन्ट साइज में देनी है हमने, मान लीजिए फोर्टी पी एक्स दे दिया हमने, देख लीजिए फॉन्ट साइज बढ़ा दिया इसका, फोर्टी पी एक्स कर दिया, ठीक है। कब से छोटा दिख रहा था, बड़ा दिख बड़ा दिखने लगा, देख लीजिए आप फोर्टी फोर्टी पी एक्स हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ पर कोई भी स्टाइल का प्रॉपर्टी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। अब सपोज कर लीजिए अगर हमें इसमें पेस्ट, अगर हमें इसमें मान लीजिए कि कोई क्लास यूज करनी है, ठीक है, तो क्लास कैसे यूज करेंगे, इसको हटाता हूँ मान लीजिए। तो क्लास यूज करने के लिए आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, क्लास नेम, ठीक है। क्लास यूज करने के लिए सिंपली क्लास नहीं, क्योंकि ये रिएक्ट जेएस है, इस रिएक्ट जेएस में हम लोग जावास्क्रिप्ट और एचटीएमएल सब कुछ एक साथ लिखते हैं, ठीक है। तो ये जो क्लास है ये जावास्क्रिप्ट से चूंकि बिलोंग करता है, जावास्क्रिप्ट में भी क्लास होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर सीएसएस में भी क्लास होता है, ठीक है। तो सीएसएस वाले क्लास को आप क्या लिखेंगे, क्लास नेम। अब इस क्लास नेम लिखेंगे तो रिएक्ट के कंपाइलर को लगेगा कि आप सीएसएस वाला क्लास नेम यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या कर दीजिए, क्लास नेम, और यहाँ पर कोई भी क्लास का नाम डाल दीजिए। जैसे मैंने मैंने डाल दिया क्या, साहोसॉफ्ट, ठीक है। तब ये तो क्लास है ही नहीं, फिर भी देखिए यहाँ पर अप्लाई हो गया होगा। देख लीजिए क्लास में क्या साहोसॉफ्ट अप्लाई हो चुका है। देखिए ये स्टाइल कहाँ से आ रहा है, देख लेते हैं एक बार, स्टाइल कहाँ से आ रहा है। सेव करा हमने, स्टाइल नहीं आनी चाहिए, स्टाइल नहीं आनी चाहिए। देख लीजिए स्टाइल नहीं आ रहा है, ठीक है, वो सही तरीके से रिलोड नहीं हुआ था, देख लीजिए स्टाइल नहीं है, ठीक है। देखिए हालांकि अभी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि हमने अभी क्लास कहीं पर डाला नहीं है, बनाया नहीं है, बस अप्लाई किया हुआ है। सपोज कर लीजिए कि मैं यहाँ पर एक क्लास बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर एक बनाता हूँ क्या, file app dot C S S, ठीक है। इसके अंदर डॉट साहोसॉफ्ट नाम से बना दिया और यहाँ पर देता हूँ क्या, कलर, कलर में दे दिया मान लीजिए क्या, रेड, रेड दे दिया, ठीक है। देख लीजिए अब इसको इस, इस ऐप डॉट सी एस को मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अप्लाई कर दूंगा। इंपोर्ट क्या, import dot slash app dot C S S, ठीक है। तो देखेंगे क्या कि वो कलर रेड कर दिया होगा, नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं, नहीं किया तो देख लेते हैं क्या लिखा है हमने, साहोसॉफ्ट कलर में रेड दिया हमने, ठीक है। और यहाँ पर साहोसॉफ्ट अप्लाई है, कॉल तो होनी चाहिए। सेव करा हमने, साहोसॉफ्ट कलर रेड यहाँ पर अप्लाई नहीं हो रहा है, क्रॉस हो जा रहा है, क्यों? साहोसॉफ्ट, अच्छा कलर यहाँ पर स्ट्रिंग फॉर्मेट में नहीं लिखना होता है, ठीक है। हमने चूंकि स्ट्रिंग फॉर्मेट में मैं लिख दिया था, आप ऐसी रेड लिखिए डायरेक्टली। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, रेड देख लीजिए कर दिया, ठीक है। अब मान लीजिए कि हम यहाँ पर एक और क्लास बनाते हैं, कॉपी पेस्ट और यहाँ पर Sahosoft F O N T font कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर क्या कर दूंगा, F O N T font size, font size में डाल दिया हमने क्या, मान लीजिए डाल दिया हमने हंड्रेड पी एक्स, सपोज कर लीजिए, ठीक है, hundred P X, hundred P X को आप यहाँ पर सिंगल कोट्स के अंदर रखेंगे, ठीक है, ये सब सी एस एस। और आप यहाँ पर देखेंगे तो क्या करेंगे, इसको मैं क्या करता हूँ, कॉपी कमेंट, यहाँ पर पेस्ट, और यहाँ पर देखिए अगर अब ये एक, एक, एक और क्लास है, ठीक है, यहाँ पर अभी एक क्लास अप्लाई किया हमने। मल्टीपल क्लास कैसे अप्लाई करते हैं आप, एच टी एम एल आपको ऑलरेडी आइडिया है, बीच में स्पेस और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, क्लास अप्लाई हो गया। एक और होता तो यहाँ पर स्पेस और वो भी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। दो करना है, देख लीजिए, रेड भी करेगा और फॉन्ट साइज भी बढ़ाएगा। अच्छा फिर से वही गलती, यहाँ पर सिंगल कोट्स नहीं, मुझे ध्यान आ रहा है कि मैं रिएक्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, सी एस एस है, ठीक है। देख लीजिए फॉन्ट साइज बढ़ा दिया, ठीक है। मुझे लग रहा था कि मैं यहाँ पर स्टाइल में लिख रहा हूँ, ठीक है। स्टाइल में जब आप लिखते हैं तो यहाँ पर सिंगल कोट्स में आपको लिखना होता है, ठीक है। देख लीजिए ये आपका अप्लाई हो गया। यहाँ पर फॉन्ट साइज बहुत बड़ा कर दिया हमने, फोर्टी पी एक्स रहने दीजिए, सही लगेगा। देख लीजिए फोर्टी पी एक्स हो गया। देख लीजिए यहाँ पर दोनों क्लास अप्लाई है, एक क्लास आपका देख लीजिए यहाँ पर है, दूसरा क्लास आपका यहाँ पर ऐड हो गया, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर मान लीजिए कि अगर हम इस पर, जरूरी नहीं है कि अगर, अगर कि अगर मैंने क्लास अप्लाई कर दिया तो स्टाइल यूज नहीं कर सकते हैं, आप स्टाइल भी साथ साथ ही में यूज में ले सकते हैं। जैसे पेस्ट, मान लीजिए हमने अब यहाँ पर स्टाइल भी यूज करनी है, ठीक है। तो क्या करूँगा यहाँ पर कॉमा स्टाइल और स्टाइल और यहाँ पर क्या ऑब्जेक्ट और यहाँ पर दे दिया क्या, मान लीजिए बैकग्राउंड कलर, बी एस सी के बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर में दे दिया हमने क्या। देखिए अब यहाँ पर आपको सिंगल कोट्स में लिखना होता है क्या, Y E double L O W yellow कर दिया मान लीजिए, ठीक है। देख लीजिए बैकग्राउंड कलर भी हो गया, फॉन्ट साइज भी हो गया और कलर आपका रेड भी हो गया, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे कोई भी एट्रीब्यूट आप सेट कर पाएंगे, ठीक है। तो आइडिया लग चुका होगा, देख लीजिए। और भी थोड़ा सा आप लोगों को मैं हैबिट प्रैक्टिस करा दे रहा हूँ। मान लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है, ये सब हटाइए, अब ये सब हटाइए, एक मिनट, ये कोड कमेंट है ना, कोड कमेंट है, ये सारा चीज़ देख लीजिए मैंने हटा दिया, ठीक है। अभी एक ही टैग पर मान लीजिए कि आपके पास अब यहाँ पर क्या है, आईएमजी टैग है, क्या है, आईएमजी टैग, ठीक है। आईएमजी टैग ये बना देगा। दूसरा, अब हमें यहाँ पर एट्रीब्यूट पास करनी है, अभी एट्रीब्यूट पास नहीं कर रहा हूँ, सपोज कर लीजिए, और यहाँ पर क्या चिल्ड्रन, ठीक है। तो चिल्ड्रन में आपको जो देना है आप वो दे, वो दे सकते हैं, ठीक है। अब सपोज के लिए अब, अब आईएमजी में तो कोई चिल्ड्रन की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, उसको आप यहाँ पर ब्लैंक ही रहने दीजिए, ठीक है। सारा काम किसका होता है यहाँ पर, ऑब्जेक्ट का, ठीक है, मतलब प्रॉप्स का, ठीक है। तो प्रॉप्स में क्या पास करेंगे, एट्रीब्यूट्स। तो आईएमजी यानी कि इमेज का एट्रीब्यूट क्या होगा, ऑल्ट एसआरसी, जैसे एसआरसी, ठीक है। एसआरसी में क्या दे देंगे हम लोग, एसआरसी, एसआरसी में यहाँ पर पास कर देंगे जो भी पास होगा। इसी तरीके से कॉमा ऑल्ट, ऑल्ट में भी हम पास कर देंगे क्या, जो भी हमें लिखना होगा। मान लीजिए हमने दे दिया क्या लोगो, ठीक है। देख लीजिए अभी ये इमेज बनाएगा, लेकिन अभी आप इमेज का पाथ नहीं दिया हमने तो दिखेगा नहीं, ठीक है। देख लीजिए, अच्छा image S R C alt I M G tag, ठीक है। पहले हम एक पाथ निकाल लेते हैं, आते हैं हम लोग यहाँ पर और यहाँ पर Sahosoft टेक डॉट कॉम, मान लीजिए मैं साहोसॉफ्ट टेक का एक लोगो कॉपी कर लेता हूँ, Right click, copy image address, इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ पर डाल दिया। ठीक है, इसको कुछ इस तरीके से लिख लीजिए ताकि सही लगेगा देखने में भी। ठीक, देखिए एरर तो है, कुछ ना कुछ तो एरर है। इमेज, अच्छा देखिए बोल रहा है कि इसका कोई चिल्ड्रन नहीं होता है। ठीक है, तो आप यहाँ पर ये चिल्ड्रन नहीं पास करेंगे। ठीक है, इसका चिल्ड्रन नहीं होता है। देख लीजिए, एक चीज समझ में आया क्या कि इसका चिल्ड्रन आईएमजी का कोई चिल्ड्रन नहीं होता है। ठीक है, इसके सारे काम एट्रीब्यूट्स होते हैं। ठीक है, जैसे S R C, alt, width, height, देख लीजिए अब इसका आ जाएगा, कोई एरर नहीं आनी चाहिए। देख लीजिए रिफ्रेश भी करके दिखा देना हूँ, ये देख लीजिए लोगो आ गया, यहाँ पर कोई एरर नहीं है। ठीक है, इसका अगर आप कोड भी देखेंगे तो देख लीजिए बन गया होगा। देखिए एस आर सी बन गया और ऑल्ट में क्या लिखा हुआ है, लोगो। ठीक है, अगर चाहते हैं कि इसका साइज कम ज़्यादा करें, वो भी क्या एट्रीब्यूट ही है। ठीक है, वो भी एट्रीब्यूट ही है। एट्रीब्यूट कहाँ पास करेंगे, यहीं पास करेंगे। अगर मान लीजिए हमने दे दिया कि यहाँ पर विद, विद में दे दिया हमने, सपोज कर लीजिए कितना आ, दे दिया हमने दो सौ, दो सौ पी एक्स। देख लीजिए फॉर्मेट सेव कर हमने, आता हूँ ब्राउजर पर, देख लीजिए सेट कर दिया, विद में कितना दो सौ पी एक्स, छोटा हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम लोग createElement जब करते हैं यहाँ पर React JS में, ठीक, यूज करते हैं, और उसके थ्रू आप जब भी कोई भी एलिमेंट क्रिएट करेंगे तो कैसे उस एलिमेंट का ध्यान देना है क्योंकि उस एलिमेंट का चिल्ड्रन होता है कि नहीं होता है। ठीक है, उस एलिमेंट का चिल्ड्रन होता है कि नहीं होता है, अगर नहीं होता है तो आपको वो चीज़ पास नहीं करनी है। दूसरी चीज़ कि उसमें कौन कौन से एट्रीब्यूट्स होते हैं, वो सारे एट्रीब्यूट्स आपको यहाँ पर पास करने होंगे। ठीक है, तो I think इससे आप लोगों को बहुत सारा आइडिया लगा होगा। ठीक है, देखिए ये सारे चीज़ आपको ऐसे कोडिंग नहीं करनी है, लेकिन पता रहेगा तो आप अच्छे तरीके से सोच पाएंगे जब आप जेएसएस का कोड करेंगे तो। ठीक है, इसीलिए क्योंकि हम चूंकि हर चीज़ डीपली पढ़ाते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि बस दो चार चीज़ें ऊपर ऊपर आपको दिखा दिया, चलो एक दो कंपोनेंट आपने बना लिया, रजिस्ट्रेशन का, लॉगिन का, that's it, ऐसा नहीं। ठीक है, जिस तरह से कंपनी में काम करने के लिए जितनी नॉलेज की रिक्वायर्ड होती है वो सारे नॉलेज आपको पास होनी चाहिए। ठीक है, इसीलिए ये सारा चीज़ें भी आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और मिलते हैं हम लोग इस सीरीज के जेएसएस के पार्ट का कोई अगला वीडियो। तब तक के लिए thank you so much.